हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज हम बनाएंगे फ्रेंड्स टिक्की चाट। तो आप देख पा रहे हैं कि कितना बढ़िया और टेस्टी हमारा टिक्की चाट बन के तैयार हुआ है। तो चलते हैं हम इसको बना लेते हैं। तो सबसे पहले हम बनाएंगे इमली की चटनी, जिसके लिए मैंने इमली को उबाल लिया है। पचास ग्राम हमने इमली लिया है। तो यहाँ पे इमली को उबाल के हम मिक्सर जार में डाल के पीस लेते हैं। तो यहाँ पे हम थोड़ा सा और पानी डाल देते हैं, नहीं तो हम ये छालनी से निकलेगा नहीं, बहुत ज़्यादा गाढ़ा होगा। तो थोड़ा सा पतला कर देंगे तो आसानी से ये छान लेंगे। तो यहाँ पे हम चटनी बनाने के लिए तेल डाल देते हैं, दो चम्मच, एक चम्मच जीरा, आधा चम्मच हींग। इसको अच्छे से तड़का लेते हैं। अब यहाँ पे इसके बाद हम डाल देते हैं इमली का रस, जो कि हमने मिक्सर जार में पीस रखा है। तो अब इमली के रस को हम पका लेते हैं फ्रेंड्स। इस तरह से थोड़ा सा उबाल आ जाएगा, उसके बाद हम डाल देंगे यहाँ पे गुड़। तो यहाँ पे फ्रेंड्स हम गुड़ सौ ग्राम डालेंगे। तो इस तरह से डाल के हम अच्छी तरह से गुड़ को पका लेते हैं पहले। उसके बाद हम इसमें डालेंगे इसके मसाले। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने डाला है नमक, सिंपल सा नमक। यहाँ पे डाला मैंने काला नमक आधा चम्मच, आधा चम्मच हमने डाला है लाल मिर्ची पाउडर, थोड़ा सा तीखा फ्लेवर आ जाएगा। तो इसको हम इस तरह से चलाते रहेंगे। और हमने यहाँ पे फ्लेम को मीडियम कर रखा है फ्रेंड्स। यहाँ पे हमने डाल दिया सोंठ का पाउडर एक चम्मच, इससे टेस्ट बहुत बढ़िया आएगा चटनी में। तो इस तरह से हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। और फ्लेम को हमने यहाँ पे हाई कर दिया है। इस तरह से हम उबाल लेंगे बिल्कुल। तो अब यहाँ पे हमारी चटनी आधे से ज़्यादा पक चुकी है। तो यहाँ पे हमने डाला काली मिर्च का पाउडर आधा चम्मच। इस तरह से हम चलाते हुए इसको पका लेंगे फ्रेंड्स। तो यहाँ पे हम डालेंगे चीनी। चीनी मैंने डाला यहाँ पे तीन चम्मच, जिससे कि इमली की मिठास को बरकरार रखेगा ये। गुड़ का जो बैलेंस है मिठास उसको ठीक कर देता है ये। तो यहाँ पे हम डालते हैं एक चम्मच भुना हुआ जीरा। हमारी चटनी पक चुकी है। जब हमारे चम्मच पे इस तरह से हम चलाएंगे ना तो एक कोटिंग से आ जाती है, तो चटनी हमारी पक के तैयार है। तो आप देख पा रहे हैं कितना बढ़िया से चटनी हमारी बन के बिल्कुल रेडी है। तो हम इसको रख देते हैं एक साइड। टिक्की बनाने के लिए हमने यहाँ पे आलू उबाल लिया था और इसको हमने ठंडा करके साफ कर लिया, इसके छिलके उतार लिया है। और इस तरह से हम हाथों से इसको प्रेस करते हुए दबा लेंगे तो हमारा जो आलू है वो टिक्की के आकार में आ जाएगा। तो इस तरह से हमने सारे आलू को एक शेप दे दिया है फ्रेंड्स। तो इसको हम ढक के साइड में रख देते हैं। यहाँ पे रख देते हैं हम कढ़ाई, इसमें डाल दिया हमने तेल। तेल हमारा गर्म होगा, उसके बाद हम एक एक करके सारे टिक्की को इस तरह से कढ़ाई में डाल देंगे।
यहाँ पे हाई फ्लेम पे हम इसको फ्राई कर लेते हैं, जिससे कि हमारी टिक्की थोड़ी करारी बनेगी तो खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगी। तो इस तरह से हमने इसको अलट पलट के बिल्कुल अच्छी तरह से सेक लेना है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स हमारी टिक्की एक तरफ से सिक गई है और दूसरी तरफ से हमने इसको सेक लिया है। अब इसको हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में और हम कढ़ाई में थोड़ा सा जो जला हुआ लग रहा है इसको हम साफ कर देंगे और यहाँ पे दोबारा हम तेल डाल देते हैं। और तेल को हम अच्छी तरह से गर्म करके इसमें एक एक करके फिर से दूसरा बैच डाल देते हैं। तो इस तरह से हम एक एक करके दोबारा भी इसको फ्राई कर लेते हैं। तो आप देख पा रहे हैं बिल्कुल करारे करारे से आपको बनाना है यहाँ पे। और आपके पास थोड़ा सा बड़ा बर्तन हो तो वो रखें, जैसे तावा हो गया, थोड़ा नॉन स्टिक तावा बड़ा साइज़ का आता है तो आप उसको रखें तो उस पर बहुत आसानी से आप इसको फ्राई कर पाएंगे। तो इस तरह से हमने आलू को फ्राई कर लिया है। तो इसको अब निकाल लेते हैं हम। तो यहाँ पे फ्रेंड्स हम एक एक करके सारी टिक्की को निकाल लेते हैं और इसके बाद इसी तेल में हम इसका तड़का लगा देंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा हमें ऑयली नहीं बनाना है। तो मसाले में हमने ले लिया आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच है गरम मसाला, काश्मीरी लाल मिर्ची और यहाँ पे हमने डाल दिया आमचूर पाउडर थोड़ा सा। उसके बाद हम पानी डाल के इसको मिला लेंगे, जिससे कि हमारे मसाले जले नहीं। तो इस तरह से मिक्स करके हम तड़का लगा लेते हैं इसका। थोड़ा सा जो जला हुआ था उसको हम निकाल देते हैं, नहीं तो जले का इसमें स्मेल आएगी। तो इस तरह से हम चलाते हुए इसको मसाले को पका लेते हैं। तो जब हमारा मसाला पक जाएगा उसके बाद हम टिक्की डाल देंगे इसमें। तो यहाँ पे थोड़ा सा मैंने हरा मिर्ची भी डाल दिया है, क्योंकि बहुत ज़्यादा तीखा नहीं बनाना है, तो मैंने एक मिर्ची यहाँ पे डाला है। अब आप देख पा रहे हैं कि मसाले हमारे पक चुके हैं। तो यहाँ पे हम एक एक करके टिक्की को डाल देते हैं। हमें टिक्की में बस मसाले की कोटिंग लगानी है, तो हम इस तरह से डाल के एक एक को और उसके बाद हम इसको पलट देंगे। तो बस हमें मसाला का कोटिंग लगा देना है इस पर, एक कोट चढ़ जाएगा, बस उसके बाद हम इसको उतार लेंगे। तो इस तरह से पलटते हुए हम दूसरे साइड कर देंगे इसको। तो फ्रेंड्स आप इस तरह से बनाएंगे टिक्की ना, एक तो बहुत जल्दी बन जाता है, खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है, तो आप ज़रूर बनाएं इस तरह से। तो इस तरह से हमने सारे टिक्की को पलट दिया है यहाँ पे और इसको हम कर लेते हैं फ्राई मसालों में।
तो यहाँ पे हमारा सारा टिक्की बनके तैयार है। तो अभी इसको हम निकाल लेते हैं प्लेट में। तो यहाँ पे मैं हाथ से ही निकाल लेती हूँ, क्योंकि प्लेट के पलटे के साथ निकल नहीं रहा था। तो यहाँ पे हम कर लेते हैं प्लेटिंग इस तरह से। तो मैंने सारे टिक्की को प्लेट में लगा दिया है। इसके ऊपर से हम दही डाल देते हैं। दही को मैंने दही फ्रेश लिया है बिल्कुल, और यहाँ पे हम दही को फेंट लेंगे थोड़ा सा, उसके बाद हम टिक्की पे डाल देते हैं इस तरह से। उसके बाद हम डालेंगे नमकीन। आप बेसन की नमकीन ले सकते हैं या आलू की भुजिया। तो मैंने यहाँ पे आलू की भुजिया का इस्तेमाल किया है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे मैंने छोटे छोटे प्याज के टुकड़े भी डाल दिया है, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। और यहाँ पे थोड़ा सा हरा धनिया डाल देते हैं। अब यहाँ पे डाल देते हैं हम इमली की चटनी। इमली की चटनी से ना टिक्की में टेस्ट बहुत बढ़िया आता है फ्रेंड्स, और बहुत ही मज़ेदार और टेस्टी लगता है टिक्की खाने में। और चटनी भी बहुत ही टेस्टी बन के तैयार हुई है। तो इस तरह से हम इमली की चटनी लगा देते हैं। तो फ्रेंड्स फाइनली हमारा Aloo tikki बन के तैयार है। तो आप ज़रूर बताना कि आपको कैसा लगा हमारा रेसिपी। और वीडियो अच्छी लगे तो फ्रेंड्स प्लीज़ लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। बाय बाय, टेक केयर, फिर मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।